हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफी अच्छी थिकनेस में फिंगर्स, लेंथ वाइज भी काफी अच्छी नजर आ रही है। बारीक सीधी खड़ी रेखाएं इनकी फिंगर्स के ऊपर नजर आ रही हैं। कुछ इस तरह की हल्की रेखाओं का होना पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव का होता है। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहां से फिंगर्स बिल्कुल सटी हुई हैं आपस में। इस तरह की फिंगर्स का अगर आपस में सटा हुआ आपको इस तरह का पैटर्न नजर आता है तो यह इंडिकेट करता है कि नेटिव की विजडम बहुत अच्छी होगी। ऐसे व्यक्ति मनी मैनेज करने में काफी अच्छे होते हैं। धन को किस तरह से एक्युमुलेट करना है, किस तरह से खर्च करना है, इस चीज की काफी अच्छी नॉलेज ऐसे व्यक्ति को रहती है। और अगर यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हल्की सी हल्का गैप आपको नजर आएगा, जिस वजह से काफी हद तक इंडिपेंडेंट टाइप की अप्रोच रहती है ऐसे नेटिव के भीतर। और अगर हम लंबाई की बात करें फिंगर्स की तो यहाँ पर आपको नजर आएगा सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना। आपको दिखाई, दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर कुछ इस तरह से यह फिंगर अगर हम कंपेयर करें इस इंडेक्स फिंगर से, इंडेक्स फिंगर जो है बृहस्पति की फिंगर कहलाती है और यह जो रिंग फिंगर है यह सूर्य की फिंगर कहलाती है। और सूर्य फिंगर जब काफी अच्छी लेंथ में होती है तो नेटिव के भीतर काफी अच्छी आर्टिस्टिक एंड क्रिएटिव क्वालिटीज होती हैं। ऐसे व्यक्ति काफी क्रिएटिव होते हैं जिनकी यह फिंगर लंबाई में हो, सोशल सर्कल काफी अच्छा होता है और साथ ही साथ एडवेंचरस और रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी रखने वाली नेचर होती है। तो ऐसे नेटिव कई बार लाइफ में डिसीजंस लेते समय रिस्क ले बैठते हैं, लाइफ में जल्दबाजी में डिसीजन ले लेते हैं जिसकी वजह से बाद में नुकसान भी उठाना पड़ता है। और कई बार तो ऐसे नेटिव अपने धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेते हैं। इस तरह के नेटिव की रुचि रह सकती है अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट करना जहां पर रिस्क हो, जैसे म्यूचुअल फंड्स हैं, क्रिप्टो करेंसीज हैं, शेयर मार्केट है, ऐसी जगहों पर भी अपने धन को इन्वेस्ट करने की रुचि इनके भीतर होने की संभावना रहती है।
और अगर हम शनि की बात करें तो आप देख सकते हैं शनि फिंगर काफी अच्छी लेंथ में है। शनि फिंगर का स्ट्रेट होना, अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव हार्ड वर्किंग नेचर का होगा, मेहनती होगा और अपनी इसी क्वालिटी की वजह से लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस पाने में भी कामयाब होगा। और अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की तो यहाँ पर थोड़ी सी शॉर्ट होती है इंडेक्स फिंगर, लीडरशिप क्वालिटीज में थोड़ी कमी आने की संभावनाएँ और साथ ही साथ फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में भी थोड़ी सी कमी रह सकती है। प्रवास करना पड़ सकता है ऐसे नेटिव को जिनकी गुरु फिंगर शॉर्ट हो। गुरु फिंगर का शॉर्ट होना कई बार गुरु की तरफ से मिलने वाली जो फेवर है उसको भी कम करता है। तो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कतें बृहस्पति की वजह से फैमिली के से मिलने वाले सुखों में रह सकती है और प्रवास करना पड़ सकता है। और अदरवाइज बाकी की फिंगर्स इनकी बहुत अच्छी लेंथ में। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात कर लें तो मरकरी फिंगर आपको नजर आएगी यहाँ पर इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुँचती हुई और काफी स्ट्रेट और अच्छी स्ट्रेंथ में यह फिंगर नजर आ रही है, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर होते हैं। और उसके साथ साथ ऐसे नेटिव जिनकी मरकरी फिंगर अच्छी लेंथ में हो, कैलकुलेशंस के मामले में, बिजनेस एक्यूमेन के मामले में भी काफी अच्छे होते हैं, लाइफ में बिजनेस के जरिए भी काफी अच्छा धन कमा पाते हैं। तो यहाँ तक हमने देखा इनकी फिंगर्स को। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी रेखाओं को। तो सबसे पहले यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करना चाहूंगा आपको यह दिखाने के लिए कि किस तरह से इनके माउंट्स हैं। यहाँ से यह रेखा ड्रॉ हो रही है और आप देख सकते हैं हल्का सा लो सेट होना मरकरी माउंट का यहाँ पर नेचुरल है, बहुत ज्यादा लो सेट नहीं है, थोड़ी शाई नेचर नेटिव को देता है अगर यहाँ से मरकरी माउंट लो सेट हो। और अगर हम बात करें इनके गुरु माउंट की तो गुरु माउंट यहाँ पर काफी स्ट्रांग नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं यह जो एरिया है आपको बिल्कुल उभरा हुआ नजर आएगा, काफी अच्छी स्ट्रेंथ में बृहस्पति माउंट। और दूसरी चीज यहाँ पर देखने वाली है इस तरह की एक आड़ी लाइन का होना। आपको इस तरह की एक लंबी आड़ी लाइन यहाँ पर नजर आएगी। आपको क्लियरली यहाँ पर दोबारा से ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। इस एरिया में आपको लगभग इस साइज की, अगर यह कंप्लीट हो तो यह यहाँ तक पहुंच जाए, इस तरह से पूरी तरह से दोनों तरफ मिल जाए, तो इस तरह की रेखा को Ring of Solomon यानी कि गुरु वलय कहा जाता है। गुरु वलय अगर किसी नेटिव के हाथ पे हो तो ऐसे नेटिव सिंपैथेटिक नेचर रखने वाले होते हैं, दूसरों की हेल्प करने वाले, बहुत अच्छा ज्ञान अर्जित करने वाले होते हैं, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी होती है, समाज में बहुत अच्छा मान सम्मान और प्रतिष्ठा इनकी होती है। जैसे जैसे एज बढ़ती है उसी से अकॉर्डिंग इन्हें मान सम्मान भी सोसाइटी में मिलता है, नॉलेज भी उसी अकॉर्डिंग इनकी बढ़ती जाती है जिनके हाथ पर यह चिन्ह हो, लेकिन थोड़ी वैराग्य की भावना भी इनके भीतर हो सकती है। स्पिरिचुअलिटी की तरफ इनका झुकाव ज्यादा रहने की संभावना रहती है। यहाँ पर यह जो गुरु वलय है थोड़ा सा कमजोर होता हुआ आपको देख, आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ से थोड़ा सा वीक हो रहा है, लेकिन अगर यह और आगे कंप्लीट होता है तो इसके जो प्रभाव हैं और ज्यादा स्ट्रांग होंगे, बृहस्पति और ज्यादा स्ट्रांग होकर इन्हें रिजल्ट देगा। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं इस एरिया में आपको एक आँख जैसा चिन्ह बनता हो अंगूठे के ऊपर। इस तरह का चिन्ह अगर अंगूठे के ऊपर बनता है, इसको हम बुद्धाजाई का नाम देते हैं। बुद्धाजाई अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर हो तो ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वा अनुमान लगा लेना, पूर्व आभास हो जाना एक नॉर्मल सी बात है इनके लिए जिनके हाथ पर यह चिन्ह बन रहा हो। छठी इंद्रिय सक्रिय रहती है, इसलिए ऐसे विषयों में भी इनकी रुचि रहती है, जैसे ज्योतिष है, palmistry, एस्ट्रोलॉजी जैसी चीजों में भी इनका रुझान हो सकता है। और आने वाली घटनाओं का पूर्व अनुमान यह अपने लिए और अपने खास मित्रों, रिलेटिव्स के लिए लगा पाते हैं, क्योंकि कोई भी इनके जो बहुत नजदीक होता है तो उनके साथ भी अगर कुछ अच्छा या बुरा होने वाला हो तो इनको आभास होने लगता है। तो इस तरह की खूबियां व्यक्ति के भीतर रहती हैं। और अगर हम देखें इनके शनि माउंट को, तो शनि माउंट का एरिया यहाँ पर फ्लैट नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा वीक नहीं है। और शनि रेखा की हम बात करें तो आपको नजर आएगी कि यहाँ से रेखा निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई कुछ इस तरह की एक ब्रांच इस एरिया में, और यहाँ से यह रेखा आपको कंप्लीट, बीच में कुछ गैप नजर आ रहा है शनि रेखा में, जिस वजह से थोड़े अप्स एंड डाउन्स आ सकते हैं लाइफ में। और अगर देखा जाए तो 40 के आसपास की एज से यह रेखा बहुत स्ट्रांग है, 40 के अराउंड एज से यह रेखा एक स्ट्रेंथ गेन दिखला रही है, जिसकी वजह से 40 प्लस की एज से इन्हें बहुत अच्छी तरक्की लाइफ में देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की। सूर्य माउंट यहाँ पर हल्का सा दब रहा है, जिस वजह से यश मिलने में दिक्कतें हो सकती हैं। ऐसे नेटिव जिनका सूर्य माउंट दब रहा हो, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में यश नहीं मिल पाता, इस तरह की दिक्कतें आती हैं। ओवरऑल सोशल सर्कल तो अच्छा रहेगा, सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में है, लेकिन रिवार्ड जो हमें चाहिए, जो दूसरों की मदद करने के बाद हमें रिवार्ड मिलता है, दूसरों को अच्छा करने के बाद मिलता है, वो यहाँ पर कम होता हुआ नजर आ रहा है। और इसलिए इन्हें बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस औरों से नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर यह बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग सूर्य नहीं है इनका। और अगर हम मरकरी की बात करें, मरकरी माउंट ओवरऑल उभरा हुआ है। मरकरी माउंट का प्रोमिनेंट होना बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रेंथ देता है, बिजनेस करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति की स्ट्रॉन्ग रहती है। हार्ट लाइन की बात कर लेते हैं, आप देख सकते हैं हार्ट लाइन की एक ब्रांच इस तरफ चलती हुई और एक ब्रांच इस तरह से एक विष्णु चिन्ह यहाँ पर बनाती हुई। इस तरह का चिन्ह जिनकी भी थैली पर बनता है, ऐसे नेटिव काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब होते हैं लाइफ में, काफी अच्छी प्रोग्रेस रहती है। लेकिन जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है, उन्हें हमेशा मैं यही सुजेस्ट करता हूं कि लाइफ में गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर कोई भी अनफेयर मीन यूज करती हैं तो लाइफ में दिक्कतें आ सकती हैं, तरक्की जो है रुक सकती है। और अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ हार्ट की, तो यहाँ पर थोड़ी वीकनेस शो करती हुई यह रेखा आप देख सकते हैं, कुछ ब्रांचेस नीचे की तरफ चलती हुई।
और दूसरी चीज, यहाँ पर आपको एक आइलैंड का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। इस एरिया में एक आइलैंड यानी यव जैसा चिन्ह बनता हुआ, जिसकी वजह से हार्ट की हेल्थ को लेकर थोड़ा सा अलर्ट इनको रहना पड़ेगा, क्योंकि सिक्सटीज की आसपास की एज में यह हार्ट की हेल्थ वीक नजर आ रही है। उससे पहले इस तरह की ब्रांचेस होने से इमोशनल सेटबैक्स मिलते हैं, लाइफ में उन्हीं लोगों से धोखा मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं जब ऐसी ब्रांचेस हों उनके ऊपर बहुत ज्यादा ट्रस्ट हो। तो यहाँ पर इस चीज का भी इन्हें ध्यान रखना होगा। अपनी हार्ट की हेल्थ को लेकर थोड़ा सा पहले से ही अलर्ट रहेंगे तो कोई भी मेजर इशू नहीं होगा। आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की। यहाँ पर आप देख सकते हैं माइंड की लाइन कुछ इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट चलती हुई, एक लंबी माइंड की लाइन का होना यहाँ पर दर्शाता है कि ऐसे नेटिव की माइंड बहुत शार्प होता है। शार्प माइंड होने के साथ साथ मेमोरी भी बहुत अच्छी होती है। पुरानी से पुरानी बातों को याद रखने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है, जिस वजह से थोड़ा इमोशनल स्ट्रेस होने की संभावनाएं भी यहाँ पर नजर आ रही हैं। करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है और कुछ बारीक राहु रेखाएं हैं यहाँ पर, जिनकी वजह से कुछ अप्स एंड डाउन्स रहने की संभावना है। लेकिन ओवरऑल अगर देखें हम तो आपको नजर आएगा कि यह लाइन काफी लंबी है और लगभग यह रेखा जो है इनके हाथ में नजर आएगी इस एरिया तक पहुंचती हुई, जो इंडिकेट करती है 80 के आसपास की एज को। और उसके साथ साथ अंदर की तरफ जो यह रेखा चल रही है, इस रेखा की वजह से काफी अच्छी प्रॉपर्टी बनने की संभावनाएं रहती हैं, अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना रहता है। इस रेखा को मंगल रेखा का नाम दिया जाता है। तो ओवरऑल यहाँ पर लाइफलाइन काफी पॉजिटिव पैटर्न नजर आ रही है। और अगर हम बात करें इनके चंद्र माउंट की, चंद्र माउंट के ऊपर आपको काफी सारी रेखाएं नजर आएंगी, जिस वजह से ट्रैवलिंग की संभावनाएं काफी ज्यादा रहेंगी इनके लाइफ में। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की अपवर्ड जाने वाली रेखाएं काफी ज्यादा हैं। ऐसी रेखाएं जितनी ज्यादा हाथ में होती हैं उतनी ज्यादा ट्रैवलिंग रहने की संभावनाएं रहती हैं। इवन फॉरेन ट्रैवलिंग के चांसेस भी काफी ज्यादा हाई रहते हैं इस तरह की रेखाएं होने से। और चंद्र माउंट के ऊपर जितनी ज्यादा रेखाएं हों उतनी इंस्टेबिलिटी ऑफ माइंड रहने की संभावनाएं भी रहती हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत ज्यादा नेगेटिव रेखाएं नहीं है, कुछ हल्की आड़ी रेखाएं हैं, इनकी वजह से थोड़ी एंग्जाइटी रहने की दिक्कत। लेकिन अगर हम बात करें इनके वीनस माउंट की, तो आप देख सकते हैं वीनस माउंट का जो एरिया है काफी अच्छा है। वीनस माउंट काफी उभरा हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से हर तरह की सुख सुविधाएं नेटिव को मिलती हैं। लेकिन साथ साथ अगर इस तरह की रेखाएं मौजूद हों तो मैरिज में और मैरिड लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आने की संभावनाएं भी रहती हैं। वरीज रिलेटेड टू मैरिज यहाँ पर इस तरह की हल्की रेखाएं और इस तरह की जब कुछ रेखाएं आड़ी रेखाएं इसको काट रही होती हैं तो इनकी वजह से होने की संभावनाएं रहती हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी वरीज लाइंस ज्यादा होने की वजह से इस फील्ड में, इस एरिया में इनको थोड़ी सी दिक्कतें पेश आ सकती हैं, लेकिन ओवरऑल इनकी लाइफ जो है काफी अच्छी रहने वाली है। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।